दोस्तों आज की वीडियो में हम Upstox एप्लीकेशन में जितने भी ऑर्डर्स आप यूज़ कर सकते हो, चाहे वो GTT ऑर्डर हो, चाहे वो Limit ऑर्डर हो, चाहे Market ऑर्डर हो या कवर ऑर्डर हो, सारी ऑर्डर्स को एक ही वीडियो में देखने वाले हैं कि किस तरीके से आप ये ऑर्डर प्लेस कर सकते हो। सो वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है और थोड़ा सा लंबा होने वाला है, तो वीडियो को एंड तक देखिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि आपको अगर किसी भी स्टॉक को Buy करना है तो उसमें Limit ऑर्डर और Market ऑर्डर किस तरीके से लगाते हैं। फॉर एग्जाम्पल मुझे अगर यहाँ पे एम एम टी सी हो गया या फिर बहुत सारी यहाँ पे वॉच लिस्ट हमारी अवेलेबल है, तो इसमें से कोई भी स्टॉक अगर मुझे Buy करना है तो मुझे यहाँ पे दो तरीके के ऑर्डर लगाने होते हैं। या तो मैं Limit ऑर्डर लगा सकता हूँ, उसे निगोशिएट करना बोलते हैं कि प्राइस कुछ और चल रही है लेकिन मुझे नीचे वाली प्राइस पे Buy करना है, तो वो Limit ऑर्डर पे लगा सकते हैं, या फिर Market प्राइस के ऊपर मैं उसे Buy कर सकता हूँ। फॉर एग्जाम्पल मुझे आइडिया का स्टॉक Buy करना है, तो सबसे पहले हम Buy के ऊपर क्लिक करेंगे। सेम आप Sell के लिए भी कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है कि Sell के लिए कुछ अलग है, Buy के लिए कुछ अलग है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, चाहे Intraday हो चाहे डिलीवरी हो, order type में आपको चार ऑर्डर दिखाई दे रहे हैं, market order, limit order, SL limit और एसएल Market. अब ये जो दो ऑर्डर है इसके बारे में हम थोड़ा देर में बात करेंगे, पहले ये दो ऑर्डर के बारे में बात करते हैं, उसके बाद कवर ऑर्डर के बारे में बात करते हैं, उसके बाद आपको GTT ऑर्डर भी दिखाऊंगा क्योंकि सारे ऑर्डर्स में बताने वाला हूं किस तरीके से करना है। Market ऑर्डर में क्या होता है कि करंट प्राइस आप देख रहे हो क्या चल रहा है, स्टॉक का करंट प्राइस आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि सात रुपये पैंसठ पैसे चल रहा है। अगर मुझे ये स्टॉक Buy करना है तो अगर मैं Market सिलेक्ट करता हूं तो करंट Market पे प्राइस जो चल रहा है उसके ऊपर मेरा स्टॉक Buy हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल मैं एक स्टॉक या फिर दो स्टॉक यहाँ पे Buy करके दिखाता हूँ। एजुकेशनल वीडियो है इसकी वजह से कम Buy कर रहा हूँ, तो लॉन्ग टर्म के लिए Buy करूंगा, Intraday में एक्स्ट्रा चार्ज लगेगा। तो मुझे यहाँ पे दो स्टॉक Buy करने हैं या फिर पाँच कर लेते हैं, चलो कोई दिक्कत नहीं, दस कर लेते हैं, दस स्टॉक Buy करते हैं। तो यहाँ पे सात रुपये सत्तर पैसे प्राइस चल रहा है। Market के ऊपर मैं अगर Buy करूंगा तो आप यहाँ पे देख सकते हो कोई भी प्राइस का चेंज करने का मुझे यहाँ पे लॉक कर दिया है, मैं प्राइस यहाँ पे चेंज नहीं कर सकता। तो मैं क्या करूँगा, रिव्यू Buy ऑर्डर करूँगा और सबमिट ऑर्डर करूँगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आइडिया डिलीवरी स्टॉक यहाँ पे कंप्लीट हो गए हैं दस के दस Market ऑर्डर पे। अब मैं इसे अगर पोर्टफोलियो में जाके देखूंगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आइडिया के दस क्वांटिटी मैंने Buy कर दी है। ये मेरा पुराना वाला ऑर्डर चालू है एस बी आई का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा आइडिया का स्टॉक Buy हो जा हो गया है, वो भी Market प्राइस के ऊपर। लेकिन सेम आइडिया का स्टॉक मुझे निगोशिएट करना है, तो मैं क्या करूंगा, Buy के ऊपर जाऊंगा, यहाँ पे Limit सिलेक्ट करूंगा। अब Limit सिलेक्ट करने के बाद क्या होगा, यहाँ पे प्राइस एडिट करने का मौका मिल जाता है। भाई प्राइस चल रही है सात रुपये पैंसठ पैसे, मुझे Buy करना है सात रुपये में, या फिर मुझे Buy करना है सात रुपये पैंतीस पैसे में। तीस पैसे नीचे आएगा तो मैं Buy करूंगा, इसीलिए मैं निगोशिएट कर रहा हूँ। तो यहाँ पे फिर और मैं दस को स्टॉक Buy करना चाहूँगा, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैंने अपनी प्राइस डाल दी है कि भैया यहाँ तक आएगा तो ही Buy हो जाना चाहिए, अदरवाइज ये ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं होगा। अब ये एक दिन के लिए वैलिड होता है ऑर्डर, अगर दिन में साढ़े तीन बजे तक ये ऑर्डर नहीं आया, ये प्राइस नहीं आया, तो आपका स्टॉक बाय नहीं होगा, आपका ऑर्डर कैंसिल हो जाएगा। कैसे, मैं दिखाता हूँ। तो रिव्यू Buy ऑर्डर करेंगे और सबमिट करेंगे। अब हम यहाँ पे देख सकते हैं कि ऑर्डर हमारा ओपन है। प्राइस क्या डाला है, सात रुपये पैंतीस पैसे, दस क्वांटिटी बाय नहीं हुई है। यहाँ पे क्वांटिटी पूरी की पूरी कंप्लीट हो गई है। यहाँ पे Limit ऑर्डर हमने लगा दिया है और इस तरीके से आप Limit ऑर्डर लगा के आपका जो स्टॉक है उससे उसकी प्राइस निगोशिएट कर सकते हो। जैसे आप दुकान में जाते हो और किसी प्राइस को निगोशिएट करते हो ना, भैया दस रुपये कम का लगाओ, वैसे ही हमने स्टॉक के ऊपर यहाँ पे किया है। तो ये ऑर्डर आप कैंसिल भी कर सकते हो, मॉडिफाई भी कर सकते हो। ये हो गया आपका Limit ऑर्डर। अब आते हैं कवर ऑर्डर के ऊपर। कवर ऑर्डर में क्या करना होता है, मान लीजिए मुझे सी एस सी का स्टॉक बाय करना है, तो उसके ऊपर मैं क्लिक करूंगा, बाय के ऊपर क्लिक करूंगा और यहाँ पे जो है Intraday आपको सिलेक्ट करना होगा, क्योंकि कवर ऑर्डर सिर्फ Intraday में ही प्लेस होता है, डिलीवरी में प्लेस नहीं होता है। तो आपको Intraday सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कवर ऑर्डर आ गया। तो यहाँ पे आप कवर ऑर्डर सिलेक्ट करते हो। कवर ऑर्डर सिलेक्ट करने पे भी आप Market पे भी बाय कर सकते हो, Limit पे भी बाय कर सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं है। ये दोनों ऑर्डर सेम रहेंगे जिस तरीके से मैंने अभी तक बताया। कवर ऑर्डर में डिफरेंट क्या है कि आप स्टॉप लॉस लगा के काम करते हो, यानी कि Intraday में रिस्की होता है ट्रेडिंग, आपको पता है एनालिसिस के बगैर करना नहीं होता है। तो यहाँ पे आप क्या करते हो, स्टॉप लॉस भी लगा देते हो कि भैया यहाँ से नीचे आएगा तो मेरा स्टॉप लॉस हिट हो जाना चाहिए, मेरा ज़्यादा नुकसान नहीं होना चाहिए। परसेंटेज के हिसाब से भी आप स्टॉप लॉस लगा सकते हो या फिर प्राइस के हिसाब से भी लगा सकते हो। मान लीजिएगा करंट प्राइस चल रहा है, आपको बाय करना है पचहत्तर पॉइंट पचास पे, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, Market सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे क्या करूँगा, मैं स्टॉप लॉस लगाऊंगा 73 पे, यानी कि दो परसेंट स्टॉक नीचे आ जाएगा तो भाई मेरा स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा। तीन परसेंट नीचे, तीन परसेंट के आसपास अगर आ जाएगा नीचे तो मेरा जो स्टॉप लॉस है वो यहाँ पे हिट हो जाना चाहिए, इससे ज़्यादा लॉस मैं सहन नहीं कर सकता। तो यहाँ पे मैंने स्टॉप लॉस लगा दिया, क्वांटिटी मैंने डाल दी दस, दस क्वांटिटी पे मुझे लगेंगे सिर्फ एक सौ पचास रुपये, क्योंकि हम Intraday में कर रहे हैं तो हमें लेवरेज मिल रहा है। रिव्यू Buy ऑर्डर करेंगे और सबमिट करेंगे, तो फेल हो गया। अच्छा, ये, ये जो पर्टिकुलर स्टॉक है इसमें आप नहीं Intraday कर सकते, तो दूसरा स्टॉक सिलेक्ट करते हैं। फेल हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, होता है कभी कभी ऐसा। तो हम फिर क्या करेंगे, यहाँ पे स्टॉक बाय करेंगे बीपीसीएल का, बाय करेंगे और लगा देंगे हम कवर ऑर्डर। यहाँ पे मुझे चाहिए कि अगर ये 379 पे आता है तो मेरा स्टॉक जो है वो स्टॉप लॉस हिट हो जाना चाहिए। तो यहाँ पे क्वांटिटी हम रखेंगे तीन या फिर पाँच रख सकते हैं, पाँच क्वांटिटी हमने रख दी। यहाँ पे Intraday सिलेक्ट कर दिया, कवर ऑर्डर सिलेक्ट कर दिया। अब रिव्यू Buy ऑर्डर करेंगे। रिव्यू Buy ऑर्डर करने पे एक बार देखते हैं। अच्छा, कवर ऑर्डर हम यहाँ पे इसमें नहीं लगा सकते, ये इसमें भी नहीं लगा सकते, तो हम क्वांटिटी थोड़ा कम करके देखते हैं कि क्या सिचुएशन चल रही है यहाँ पे। बीपीसीएल पे हम लगाएंगे कवर ऑर्डर, प्राइस हम एंट्री करेंगे 379 और क्वांटिटी हम एक ही करके देखते हैं, अगर सक्सेसफुल होता है तो ठीक है।
ये देखिए क्वांटिटी ज़्यादा हो गई थी, शायद उतना फंड मेरे पास अवेलेबल नहीं था, सॉरी फॉर that. लेकिन यहाँ पे हमारा कवर ऑर्डर जो है वो कंप्लीट हो गया। यहाँ पे सीओ लिखा हुआ आपको दिखाई दे रहा है, सीओ लिखा है। पोजीशन में मैं जाऊँगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो बीपीसीएल की एक क्वांटिटी हमने यहाँ पे बाय कर ली है। कवर ऑर्डर सीओ लिखा हुआ आ गया है और हमारा स्टॉप लॉस जो है वो अगर आपको यहाँ पे देखना है तो इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे स्टॉप लॉस नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन अगर आप orders में जाएंगे तो orders में आपको यहाँ पे दिखाई देगा कि 379 पे हमारा जो स्टॉप लॉस है वो प्लेस है। तो ये कवर ऑर्डर होता है, इस तरीके से आप कवर ऑर्डर लगा सकते हैं। तो इसको आप कैंसिल करना है तो कैंसिल भी कर सकते हो, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एग्जिट आपको यहीं से करना होता है। कैंसिल कर देते हैं फिलहाल तो, चल, चलता है जो जैसे चलता है वैसे चलने दे, एग्जिट हो गया। कैंसिल कर देने पे आप एग्जिट हो जाते हो। बेसिकली आपको मॉडिफाई करना होता है, कैंसिल कर दोगे तो आपका जो पोजीशन है वो एग्जिट हो जाता है, तो वो एग्जिट हो गया है यहाँ पे। तो ये सिंपली तरीका होता है। हमने अभी Limit ऑर्डर देखा, कवर ऑर्डर देखा और हमने देखा कि किस तरीके से हम Market ऑर्डर लगा सकते हैं। अब एक और ऑर्डर होता है यहाँ पे जो हमें दिखाई देगा GTT ऑर्डर। जैसे कि मैं यहाँ पे बताता हूँ कि मुझे आईआरसीटीसी का स्टॉक Buy करना है, लेकिन मुझे करंट प्राइस से 10% नीचे Buy करना है। तो GTT ऑर्डर बेसिकली क्या होता है, गुड टिल ट्रिगर। जब तक आपका प्राइस नहीं आएगा तब तक ऑर्डर ट्रिगर नहीं होगा। तो ये सिर्फ डिलीवरी में होता है, Intraday में नहीं होता है। Intraday में वैसे भी Upstox में Intraday में भी लगा सकते हो GTT ऑर्डर, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वो एक दिन के लिए वैलिड रहेगा। लेकिन GTT का अगर आप लॉन्ग टर्म में लगा सकते हो, लगाते हो तो क्या होगा, यहाँ पे एक साल के लिए वैलिड रहेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो, ये अगर मैं आज ऑर्डर लगाता हूँ 19 जुलाई को, तो ये ऑर्डर रहेगा वैलिड 19 जुलाई 2024 तक, 365 दिन वैलिड रहेगा। अगर मुझे यहाँ पे 10% नीचे Buy करना है तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, टेन परसेंट बिलो, हाँ प्राइस इज बिलो, तो टेन परसेंट आप यहाँ पे देख सकते हो five seven, five sixty two पे मुझे Buy करना है। तो मैंने क्या कर दिया, ऑर्डर क्या ऐसे प्लेस कर दिया है कि मुझे फाइव सिक्सटी टू पे Buy करना है, टेन परसेंट डाउन आएगा तो यहाँ पे मैं स्टॉप लॉस भी लगा सकता हूँ, टारगेट भी लगा सकता हूँ। अगर मुझे यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाना है कि नहीं भाई मुझे पाँच परसेंट नीचे स्टॉप लॉस लगाना है, तो मैं यहाँ पे पाँच कर सकता हूँ। पाँच करने के बाद पाँच सौ चौंतीस पे मेरा स्टॉप लॉस हो गया और यहाँ पे दस परसेंट ऊपर मुझे टारगेट लगाना है, तो दस परसेंट ऊपर मतलब छः सौ उन्नीस रुपये, यानी कि मुझे Buy करना है फाइव सिक्सटी टू पे, मेरा स्टॉप लॉस होगा फाइव थर्टी टू पे, थर्टी फोर पे, और मेरा स्टॉप टारगेट होगा छः सौ उन्नीस पे। जब तक मेरा ये ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं होगा, ये दोनों ऑर्डर का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि जब प्राइस गिर के पाँच सौ बासठ पे आएगी तब मेरा स्टॉक Buy हो जाएगा, उसके बाद ये दोनों ऑर्डर जो है वो ओपन हो जाएंगे और वो वहां पे दिखाई देंगे। ये इंपॉर्टेंट है GTT में।
अगर आप सेल में GTT लगाना चाहते हो तो वो आपको थोड़ा रुकना पड़ेगा, Upstox में अभी वो फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है, क्योंकि आपके होल्डिंग के शेयर आप इस तरीके से नहीं बेच सकते, क्योंकि वो स्टॉप लॉस और ये सारी चीज़ें नहीं लगा सकते वहाँ पे। डायरेक्टली सेल कर सकते हो, अगर आपको सेल करना है तो वो डायरेक्टली कर सकते हो। जैसे कि हम यहाँ पे पोर्टफोलियो में जाते हैं, पोर्टफोलियो में मुझे होल्डिंग वाले शेयर जो है वो बेचने हैं, तो वो आप GTT का नहीं लगा सकते यहाँ पे, क्योंकि वो फैसिलिटी अभी GTT की यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। GTT इस तरीके से लगाते हैं। फिर से एक बार बताता हूँ कि अगर मुझे Buy करना है आईआरसीटीसी तो आपको जाना है Buy और GTT में। GTT में आप जितना भी आपका प्राइस है उस हिसाब से उसे Buy कर सकते हो, ऑर्डर लगा के रख सकते हो। टारगेट और स्टॉप लॉस भी आप लगा सकते हो। जैसे मुझे मैंने बताया कि मुझे दस परसेंट नीचे इसको Buy करना है, पाँच परसेंट ऊपर मुझे, पाँच परसेंट नीचे मुझे स्टॉप लॉस रखना है और दस परसेंट नीचे जो है वो मुझे पंद्रह परसेंट कर देते हैं, टारगेट रखना है। तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा, क्वांटिटी जितनी है उतनी डाल के, और यहाँ पे आप देख सकते हो क्वांटिटी एक है, प्राइस है five sixty two, stop loss range है 518 से लेके 534 तक, टारगेट रेंज है 647 तक, 19 जुलाई 2024 तक मेरा ये ऑर्डर वैलिड रहेगा। और एस्टिमेटेड चार्जेस ये Buy होने के बाद लगते हैं, अभी नहीं लगते, ऑर्डर लगाने के टाइम पे नहीं लगते, Buy होने के टाइम पे लगते। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा ऑर्डर जो है वो स्केड्यूल हो गया है, डिलीवरी का ऑर्डर स्केड्यूल हो गया है। Buy इनएक्टिव है, सेल इनएक्टिव यहाँ पे दिखाई दे रहा है क्योंकि प्राइस ही नहीं अभी आई है। तो इस तरीके से आप GTT ऑर्डर लगा सकते हो और इसे कैंसिल भी कर सकते हो, मॉडिफाई भी कर सकते हो। इस तरीके से आप मॉडिफाई कर सकते हो और कैंसिल कर सकते हो। हमने कैंसिल कर दिया अभी। एक और ऑर्डर होता है जो आपको लगाना होता है, जैसे कि मैं यहाँ पे Buy पे जाऊँगा, किसी भी स्टॉक के ऊपर Buy के ऊपर अगर मैं जाऊँगा तो यहाँ पे एक और ऑर्डर आपको मिलता है, वो होता है ए एम ओ ऑर्डर। इसके बारे में एक डिटेल वीडियो मैंने बनाया है, क्योंकि Market अभी चालू है, एक बज के बीस मिनट हुआ है तो Market अभी चालू है, तो ए एम ओ ऑर्डर आप नहीं लगा सकते। ए एम ओ ऑर्डर बेसिकली होता है आफ्टर Market ऑर्डर, यानी कि तीन बज के तीस मिनट के बाद जो ऑर्डर आप प्लेस करते हो वो ऑटोमेटिकली ए एम ओ पे चला जाता है, यानी कि जो Upstox है वो ऑटोमेटिकली उसको आफ्टर Market ऑर्डर करता है और दूसरे दिन जब भी प्राइस आएगा उस वक्त वो ऑर्डर ओपन या तो रहता है या फिर एग्जीक्यूट हो जाता है। सो ये बेसिकली टाइप ऑर्डर के टाइप होते हैं Upstox में। सो इस तरीके से आप Upstox में अलग-अलग ऑर्डर यूज कर सकते हैं। एक और चीज़ यहाँ पे है, एक और ऑर्डर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आपको ऑर्डर कन्वर्ट करना है, जैसे कि यहाँ पे Intraday की पोजीशन बनी हुई है एस बी आई की, तो इसको अगर मुझे कन्वर्ट करना है तो आप इस कन्वर्ट बटन के ऊपर क्लिक कर सकते हो। कन्वर्ट बटन के ऊपर क्लिक करने के बाद जितने स्टॉक आपके पास है उतनी अगर आपके पास अमाउंट है डीमैट अकाउंट में तो उससे आप कन्वर्ट कर सकते हो।
आपको डिलीवरी में अगर कन्वर्ट करना है तो ये एक कन्वर्जन का आपको पोजीशन कन्वर्जन का ऑप्शन मिलता है। ये भी एक प्रकार का ऑर्डर ही होता है जिससे आप Intraday की पोजीशंस डिलीवरी में कन्वर्ट करते हो। सो ये एक ऑर्डर होता है जो आपको पता होना चाहिए, लेकिन इसके लिए आपके पास पूरे के पूरे पैसे होने चाहिए, क्योंकि Intraday में हम फाइव एक्स का लेवरेज यूज़ करते हो, लेकिन डिलीवरी में लेने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, पूरे पैसे देने पड़ते हैं। तो ये एक ऑर्डर आप यहाँ पे देख सकते हो। बाकी डिलीवरी में एग्जिट कैसे करना है, तो सेम आपको एग्जिट ऑर्डर के ऊपर सेल के ऊपर क्लिक करना है, N E C B S E select करना है, उसके बाद आपको यहाँ पे Limit या फिर Market सेलेक्ट करना है। अब आते हैं स्टॉप लॉस ऑर्डर के ऊपर, जो मैंने बताया था कि आपको लास्ट में बताऊंगा। stop loss limit अगर आप सिलेक्ट करते हो तो उस दिन एक दिन के लिए अगर आपको स्टॉप लॉस लगाना है तो वो आपको मैन्युअली लगाना पड़ेगा। सबसे पहला है stop loss limit. Stop loss limit में क्या होता है कि आप एक ट्रिगर प्राइस देते हो, यानी कि प्राइस चल रही है 382, आपको स्टॉप लॉस लगाना है 370 पे, तो आप 370 यहाँ पे टाइप करते हो और यहाँ पे एक और प्राइस आप एंटर करते हो, यानी कि ये सिर्फ ट्रिगर होगा। यहाँ पे प्राइस आएगा तो Market ऑर्डर क्या करेगा, एक्सचेंज के पास भेजेगा, लेकिन एक्सचेंज ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं करेगा क्योंकि यहाँ पे आपने अलग ऑर्डर डाली है। तो आपको अगर Sell ऑर्डर लगानी है, स्टॉप लॉस लगाना है, तो इसके नीचे वाली लगानी पड़ेगी, तो 68 लगानी है, 368 हम यहाँ पे लगा देंगे, तो ये हमारा स्टॉप लॉस प्लेस हो गया। अब इसका मतलब क्या हो गया, Market यहाँ पे आएगा, एक्सचेंज ऑर्डर एक्सचेंज को भेजेगा, लेकिन वेट करेगा जब तक यहाँ तक प्राइस नहीं आती। ये प्राइस आ गई तो आपका स्टॉप लॉस जो है वो हिट हो जाएगा, आप स्टॉक में से निकल जाओगे। तो ये होता है Limit ऑर्डर। लेकिन अगर आप Market सिलेक्ट करते हो तो यहाँ पे आपको जो दूसरी प्राइस हमने 368 डाली थी वो डालने का मौका नहीं मिलता है, क्योंकि जब ये प्राइस आएगी 370 तब Market ऑर्डर क्या करेगा, एक्सचेंज के पास भेजेगा। एक्सचेंज क्या करेगा, Market में उस वक्त क्या प्राइस चल रही है वो 370 भी हो सकती है, 371 भी हो सकती है, 368 भी हो सकती है, कोई भी हो सकती है। उस वक्त वो क्या करेगा, ऑर्डर एग्जीक्यूट करेगा और Market के प्राइस के ऊपर आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा। सो ये चार प्रकार के ऑर्डर होते हैं। उसके अलावा कवर ऑर्डर होता है, GTT ऑर्डर होता है और Intraday को ऑर्डर का कवर कर, कन्वर्ट करने का भी एक तरीके का ऑर्डर होता है, और एएमओ ऑर्डर भी होता है जो कि मैंने अभी नहीं दिखाया क्योंकि Market अभी चल रहा है, इसके लिए अलग सा वीडियो मैंने बनाया है। सो ये सारे order type होते हैं। अगर आप Upstox में ट्रेड करते हैं तो ये सारे order type आपको पता होने चाहिए। I hope आपको सारे order type अच्छे तरीके से समझ में आ गए होंगे। कोई भी डाउट है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। इसके अलावा कोई order type के ऊपर वीडियो आप देखना चाहते हैं तो मैं ज़रूर बनाऊंगा, लेकिन सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, इस चैनल, इस वीडियो को लाइक करना होगा। धन्यवाद।